नमस्कार दोस्तों welcome to S class education मैं हूं सुहानी और आज आप लोग देख रहे हैं टेंथ स्टैंडर्ड हिंदी का पेपर पैटर्न। ये हिंदी फुल हिंदी है दैट इज़ 80 मार्क्स का हिंदी है। कंपोजिट हिंदी का भी पेपर पैटर्न मैं अपलोड करने वाली हूँ जस्ट एक दो तीन घंटे में आपको मिल जाएगा तो आप वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं।
तो मैंने संस्कृत के वीडियोस अपलोड किए थे, जिसके नीचे मुझे बहुत सारे कमेंट्स देखने मिले कि वहाँ पे लिखा था, हमारा तो हिंदी है तो हमारे लिए वीडियोस तो इसके लिए आपके लिए वीडियो है खास। हालाँकि मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है, पर तब भी मैं ट्राई करूँगी कि मैं अच्छे से बोल पाऊँ ताकि आप लोग समझ सके कि मुझे क्या कहना है। So let us start.
So first of all विभाग एक या विभाग पहला, जो कि है गद्य विभाग और ये 20 अंकों के लिए है, यानी कि इसमें आपको 20 अंक मिलेंगे अगर आपने सब आंसर सही सही लिखे तो। उसमें से फर्स्ट है दैट इज़ प्रश्न पहला अ। सो प्रश्न पहला ए अ में आपको एक पैसेज देखने को मिलेगा जो कि आपके ही टेक्स्ट बुक में से लिया गया है। इसमें कुछ रिड्यूस सिलेबस भी हो सकता है तो उसे इग्नोर कर दीजिएगा, क्योंकि ये जो पेपर है ये 2020 का है, तो तब ये रिड्यूस वीडियोस कुछ नहीं था, सब सिलेबस था। बट 2021 और 2022 में ये रिड्यूस सिलेबस किया गया है, तो इसके लिए जो भी रिड्यूस सिलेबस होगा उसे इग्नोर कर देना, क्योंकि आज हम सिर्फ और सिर्फ पेपर पैटर्न देखने वाले हैं और इसमें से जो भी टिप्स रहेंगे वो देखने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको सबसे पहले तो आपके टेक्स्ट बुक में जो भी पैसेजेस है, जो भी लेसन्स है, वो सब आपको अच्छी तरह से आने चाहिए ताकि आप ये क्वेश्चन अच्छी तरह से सॉल्व कर पाए। अगर आपने अभी तक कौन से भी लेसन्स नहीं किए हैं तो आप क्या कर सकते हैं, तो बेसिकली आपको जब भी पैसेज आएगा पेपर में तो उसको अच्छी तरह से पढ़ लेना ताकि आप आंसर्स लिख पाए। तो बेटर है कि आप, अगर आपके पास समय है अभी तो ये अच्छी तरह से आप कर लीजिएगा कि आप पेपर पैटर्न अच्छे से आपको पता हो, ये तो पहली पहली चीज़ है। उसके बाद आप पूरी जो आपके टेक्स्ट बुक में जो भी लेसन्स है उसमें से जितने लेसन्स हो सके उतने लेसन्स आप आज ही पढ़ लीजिएगा, जैसे कि आपको कल पेपर में ये पढ़ना ना पड़े और आपका टाइम सेव हो जाए। सो ये एट मार्क्स के लिए है। इसमें सबसे पहले नाम लिखिए, यानी कि आपको एक वेब डायग्राम दिया गया है। अगेन आपको ये वेब वेब डायग्राम पेन से ड्रॉ करना है, पेंसिल आपको नहीं यूज़ करनी है। आप जितना अवॉइड कर सके पेंसिल को उतना अवॉइड कीजिए। आपको जहाँ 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 वेब डायग्राम्स मिलेंगे या कहीं कॉलम्स या टेबल जो भी मिलेगा वो सब आपको पेन से ही ड्रॉ करना है। ये आपको टू मार्क्स के लिए आएगा। नेक्स्ट है सेकेंड, अगेन लिखिए इसके, इसे भी आपको लिखना है। लिखते समय आपको जो इधर दिया है लेखक का पहला मित्र, तो ये भी आपको लिखना है, उसके आगे डैश करना है और जो भी आंसर रहेगा वो आपको लिखना है। अगेन ये वन वन मार्क्स यानी कि टू मार्क्स के लिए है। सो हर एक क्वेश्चन वन मार्क कैरी करेगा। आफ्टर दैट नेक्स्ट है that is question number three. So question three में आपको गद्यांश से ढूंढकर शब्द लिखने हैं। अगेन इसके लिए टू मार्क्स है, तो आपको सो आपको जो थ्री वन है, यानी कि थ्री और रोमन नंबर में जो वन लिखा है प्रत्ययुक्त शब्द, उसके लिए वन वन मार्क है और उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है उसके लिए वन मार्क है। ओके सो आपको दोनों भी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अगेन ये जो छोटे छोटे क्वेश्चन है वो आप लिख सकते हैं, यानी कि आप ऐसा लिख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में का पहला, उसमें आप प्रत्यु, प्रत्ययुक्त शब्द लिखिए, उसके बाद जो भी शब्द है उन्हें आप लिख लीजिएगा। ओके उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर जिसमें है पढ़ोगे तो बढ़ोगे, इसके ऊपर आपको twenty five to thirty words में आपके अपने विचार लिखने हैं, यानी कि पर्सनल रिस्पॉन्स के जैसे हम इंग्लिश में लिखते हैं वैसे ही आपको यहाँ पे लिखना है। अगेन वो आपके, आपको यहाँ पे टू Marks के लिए है तो आपको अगर देखा जाए तो fifth to five to six lines आपको यहाँ लिखने होंगे, तभी आपको शायद वन एंड हाफ मार्क तक मिल मिल सकता है। अगेन ये पर्सनल रिस्पॉन्स है तो यहाँ पे फुल Marks मिल सकते हैं अगर आपने पूरे अच्छी तरह से लिखा हो आ, कुछ भी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना हो, कुछ भी ऐसा खड़ा खोड़ नोकझोंक ऐसा कुछ नहीं किया हो, तो आपको पूरे अच्छी तरह से फुल आउट ऑफ Marks मिल सकते हैं, बट चांसेस कम है। अगेन इसमें अगर आप कुछ स्लोगन्स वगैरह ऐड कर सके तो ऐड कर लेना, अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो तो आपको और थोड़े से अच्छे Marks मिल सकते हैं, थोड़ा सा इंप्रेशन क्रिएट हो जाएगा और आपको और अच्छे Marks मिल सकते हैं इसमें। आफ्टर दैट नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन आ, जिसमें अगेन आपको आपके ही टेक्स्ट बुक में से पैराग्राफ दिया गया है, तो ये भी एट Marks के लिए है, सेम टाइप्स ऑफ क्वेश्चन है। जैसे कि आप फर्स्ट देख रहे हैं कि गोवा राज्य, उसके दो विभाग वगैरह, ये सब आपको ड्रॉ करना है और उसके बाद ही उसके आंसर्स लिखने हैं। ड्रॉ करते समय पेन का ही इस्तेमाल करना है, नो पेंसिल। उसके बाद ये टू, ये दो गुण के लिए, अगेन दो अंकों के लिए है। अगेन ये आपको जिस तरह से यहाँ पे पेपर पैटर्न दिख रहा है उसी के अनुसार आपको आपका भी पेपर आ सकता है, क्योंकि अगेन ये पेपर प्रीवियस ईयर पेपर है, पास्ट आई थिंक पास्ट नहीं, ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी में हो चुका हुआ पेपर है ये। आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज़ उत्तर लिखिए। अगेन सेम यहाँ पे आपको उत्तर लिखना है, जैसे कि जो नदी का उल्लेख किया गया है उस पैसेज में, जो कि ऊपर आपको आप देख सकते हैं, तो उसी नदी के मीन्स उसी नदी के विशेषताएँ आपको यहाँ पे लिखनी है। अगेन दो लिखने हैं, हर एक विशेषता को वन वन मार्क आएगा। आफ्टर दैट नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, इसमें आपको क्या करना है, निम्नलिखित शब्दों के लिए गद्यांश में प्रयुक्त विलोम शब्द ढूंढकर लिखिए। तो आपको अनौपचारिक के लिए कौन सा शब्द गद्यांश में आया है उसका प्रयुक्त विलोम शब्द आपको यहाँ पे लिख, लिखना है। तो अगेन यहाँ पे आपको हर एक शब्द के लिए, मतलब यानी कि अनौपचारिक के लिए हाफ मार्क और छाव के लिए हाफ मार्क है। आफ्टर दैट नेक्स्ट है गद्यांश में जो भी अंग्रेजी शब्द आए हैं, इंग्लिश वर्ड्स जो भी आए होंगे वो आपको यहाँ पे लिखने हैं। अगेन टू वर्ड्स आपको यहाँ पे लिखने हैं। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, पर्यटन ज्ञान वृद्धि का साधन, इस विषय पर आपको 25 से 30 शब्दों में अपने विचार लिखने हैं। अगेन पर्सनल रिस्पॉन्स के जैसा ये क्वेश्चन है।
Depending upon your handwriting it may be changes but जैसे कि आप अगर हम देखें तो हमें साधारणतः इसमें फाइव टू सिक्स लाइन्स अगर आप लिख लेंगे तो उसमें around twenty five to thirty words हो जाते हैं ओके नेक्स्ट है निम्नलिखित अपठित गद्य आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। अपठित गद्य के लिए आप डाइजेस्ट का रेफर कर सकते, डाइजेस्ट को रेफर कर सकते। डाइजेस्ट के पीछे आपको कुछ अपठित गद्य दिखाई देंगे तो उसका आप जस्ट एज अ प्रैक्टिस करके उसको सॉल्व कर सकते ताकि आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए और क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं ये भी आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा। तो ये फोर Marks के लिए है। इसके ऊपर अगर आप देखते हैं तो पहला क्वेश्चन है उत्तर लिखिए, ये टू Marks के लिए है। आपको यही जो पैसेज है इसी के आधार पर आपको यह क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद नेक्स्ट है भूकंप के, भूकंप से होने वाली हानि से बचने के उपाय। इसके ऊपर आपको 25 से 30 वर्ड्स में आंसर लिखना है। अगेन ये टू Marks के लिए है, फाइव टू सिक्स लाइंस आपको लिखने होंगे आंसर में। लिखते समय आप इस, ये जो गद्यांश है इसकी भी हेल्प ले सकते हैं और इसके आधार पर आपको आपका खुद का आंसर लिखना है, खुद के विचार आपको उस आंसर में लिखने हैं। आफ्टर that next है विभाग टू किंवा विभाग दूसरा, that is पद्य बारह अंकों के लिए है ये। उसमें से सबसे पहला प्रश्न है क्वेश्चन टू अ। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपको एक पठित गद्यांश देखने को मिल सकता है जो कि आपके ही टेक्स्ट बुक से लिया गया है। तो इसके लिए आप और एक प्रैक्टिस कर सकते हैं कि अगर आपके पास समय हो तो आपके टेक्स्ट बुक में जो भी सारे पद्यांश हैं उस पद्यांश को आप एक बार ज़रूर पढ़ लेना और उनके जो सरल अर्थ आपको आपके डाइजेस्ट में देखने को मिलेंगे उन्हें को, उन्हें भी आप पढ़ सकते हैं ताकि आपको जो पद्यांश है उसका मीनिंग मीनिंग समझ में आ जाए। तो अगेन ये सिक्स Marks के लिए है। सबसे पहले तो आपको एक वेब वेब डायग्राम दिया जाएगा और आपको उसमें आंसर्स लिखने हैं। अगेन वेब डायग्राम पेन से बनाना है, टू Marks के लिए है। हर एक बॉक्स में जब आप आंसर लिखेंगे तो आपको हाफ हाफ Marks मिल जाएगा। आफ्टर दैट नेक्स्ट है पद्यांश में से ढूंढकर आपको कुछ यहाँ पे आंसर्स लिखने हैं। ये वन मार्क के लिए है और ये वन मार्क के लिए है। उसके बाद नेक्स्ट है अंतिम चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए। इसके लिए मैंने कहा था कि आप सरल अर्थ भी पढ़ लीजिएगा क्योंकि उसमें से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे कि अगर आपको पता ही नहीं होगा कि इस पोएम का मीनिंग क्या है, इस पोएम में क्या बताया गया है, तो आप लिख नहीं पाएंगे। इसके लिए बेटर है कि आप जो डाइजेस्ट में सरल अर्थ दिया गया है उसे ही पढ़ लीजिएगा। अगेन टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज में जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसके लिए आपको टेक्स्ट बुक के नीचे जो भी एक्सरसाइज में क्वेश्चंस दिए गए हैं उसे अच्छी तरह से कर लेना है। तो ये भी अगेन टू Marks के लिए है, आपको उस चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखना है। आफ्टर दैट नेक्स्ट है अगेन आपको एक पद्यांश दिया गया है, सिक्स Marks के लिए पद्यांश है। तो इसमें से अगेन आपको आंसर्स लिखने हैं। पहला प्रश्न है जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, पद्यांश के आधार पर संबंध जोड़कर उचित वाक्य तैयार कीजिए। तो बेसिकली आपको यहाँ पे एक कुछ तो ऐसा लिंक क्रिएट करना है और जिसके आधार पर आप वाक्य तैयार कर सकते हैं। तो ये टू Marks के लिए है।
तो ये सब ये सब जो शब्द है उनके उनमें आपको एक लिंक तैयार करना है और उसके आधार पर आपको एक सेंटेंस फॉर्म करना है। आफ्टर दैट नेक्स्ट है that is question number what was it ये क्या था? हाँ yes question number two question number two में से आपको जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें क्या करना है? निम्नलिखित के लिए पद, पद्यांश से ढूंढकर, पद्यांश से शब्द ढूंढकर लिखिए। तो अगेन लोगों का समूह अगर होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? वो सब आपको इस पद्यांश में देखने को मिलेगा। आपको उसमें से लेके यहाँ पर देख के आपको लिखना है। अगेन ये वन मार्क के लिए है तो हाफ़ ऑफ़ मार्क रहेंगे। आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज़ गद्यांश में आए पर शब्द के अलग अलग अर्थ लीजिए लिखिए। तो यहाँ पे अगर आपने देखा तो आपको पर ये शब्द बहुत जगह पर यूज़ किया गया है, ऐसा देखने को मिलेगा। तो उसके जो जो अलग अलग मीनिंग्स है, वो सब आपको यहाँ पे लिखने हैं। अगेन आपको जो लास्ट की फोर पंक्तियाँ देखने को मिल रही है या लास्ट की फोर लाइंस देखने को मिल रही हैं, उनका आपको सरल अर्थ लिखना है। तो इसके लिए आपको हर एक पोएम का मीनिंग पता होना चाहिए। उस उस पोएम में पर्टिकुलर लाइन में क्या बताया गया है, वो सब आपको पता होना चाहिए, तभी आप इस प्रश्न को अटेम्प्ट कर सकते हैं। आफ्टर दैट नेक्स्ट स्टेप विभाग तीन, पूरक पठन आठ अंकों के लिए है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको एक गद्यांश दिया गया है। अगेन इसके आधार पर आपको क्वेश्चन पूछे गए हैं फोर मार्क्स के लिए। फ़र्स्ट क्वेश्चन है कि आपको इस गद्यांश गद्यांश में जो चिड़िया का उल्लेख किया गया है, उसकी विशेषताएँ आपको लिखने की है, दो विशेषताएँ। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन is कि पक्षियों की संख्या घट रही है, जैसे कि आप सबको पता है तो उसके ऊपर आपको अपनी राय व्यक्त करनी है यहाँ पे 25 से 30 शब्दों में। अगेन टू मार्क्स के लिए है। तो ये क्यों हो रहा है? मतलब ये अगर गलत है ना ऑब्वियसली गलत है कि पक्षियों की संख्या घट रही है तो ये गलत है। तो इसके लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं तो ये क्यों हो रहा है? इसका, इसके पीछे का आ, मतलब इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? इसके बाद इसका क्या परिणाम हो सकता है? और उसको प्रिवेंट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? अगर आपके पास कोई सोल्यूशन हो, कोई सजेशन हो तो वो भी आप इसमें लिख सकते हैं। अगेन आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है, around five to six seven lines तक आप उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। आफ्टर दैट नेक्स्ट है, आपको एक अगेन पठित पद्यांश मिल रहा है यहाँ पे, जो कि इसके ऊपर भी फोर मार्क्स के लिए आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल है कि सूचना अनुसार लिखिए तो इसमें आपको जैसे दिया गया है कि ऐसी पंक्ति जिसमें पौराणिक संदर्भ है, उस पंक्ति को आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद नेक्स्ट है जिसमें ऐतिहासिक संदर्भ हो, उस पंक्ति को भी आपको यहाँ पे लिखना है। तो अगर आप चाहो तो आप इस क्वेश्चन को भी लिख सकते हैं, नहीं लिखा तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, पर आप जो क्वेश्चन लिख रहे हैं उस क्वेश्चन का जो जो क्वेश्चन मार्क रहेगा वो आपको अच्छी तरह से लिखना है ताकि आप एग्जामिनर को पता चल जाए कि आप कौन सा क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हैं। आफ्टर दैट नेक्स्ट है, इतिहास हमें प्रेरणा देता है, इसके ऊपर आपको 25 से 30 शब्दों में अपने विचार लिखने हैं। अगेन इस कविता के इस पद्यांश के आधार पर ही आपको यह लिखना है, तो आप इस पद्यांश का भी आधार ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है दैट इज़ भाषा अध्ययन व्याकरण, जो कि चौदह गुणों के लिए है। अगेन इसमें फ़र्स्ट क्वेश्चन है दैट इज़ क्वेश्चन फोर, जिसमें आपको सूचना के अनुसार कृतियाँ करनी है। फ़र्स्ट कृति है दैट इज़ आपको यहाँ पे एक शब्द के नीचे अधोरेखन किया हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो कम शब्द है इसका शब्द भेद आपको पहचानना है और उसके अकॉर्डिंग जो शब्द भेद होगा वो आपको लिखना है। इसके लिए वन मार्क है। नेक्स्ट आपको अव्यय देखने मिल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल वाह है, के साथ है। तो ये जो अव्यय है इसका इस्तेमाल करके आपको एक सेंटेंस तैयार करना है और एक अर्थपूर्ण सेंटेंस होना चाहिए और हर एक सेंटेंस को हाफ ऑफ मार्क है, यानी कि आपको यहाँ पे पूरा क्वेश्चन वन मार्क का है। नेक्स्ट है संधि का प्रश्न। संधि में आपको जो एक्चुअल शब्द तैयार होगा संधि के बाद वो भी लिखना है और संधि का प्रकार भी लिखना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन है, या तो आप फर्स्ट सॉल्व कर सकते हैं या तो आप सेकंड सॉल्व कर सकते हैं। तो या तो आप शब्द से संधि लिखिए, उसके बाद उसका प्रकार लिखिए, और आप संधि के जो विग्रह किया है उसके आधार पर शब्द भी लिखिए और उसका प्रकार भी लिखिए। तो आपको जो आसान लगेगा, जो जिसका आंसर आपको पता है वो आप इसमें अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है दैट is निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक वाक्य की सहायक क्रिया पहचान कर उसका मूल रूप लिखिए। तो यहाँ पे आपको दो वाक्य दिखाई पड़ रहे हैं, इसमें से कौन सा भी एक वाक्य आप चूज़ कीजिए जिसका अर्थ आपको अच्छी तरह से पता हो और उसमें से जो सहायक क्रिया है उसे पहचानी पहचानना है सबसे पहले तो आपको, और बाद में उसका मूल रूप भी लिखना है। तो सबसे पहले तो जो वाक्य आपको अच्छी तरह से आता हो, जिसका जिसमें से आप सहायक क्रिया पहचान सकते हैं, उसी वाक्य का नंबर आप लिखिएगा अपने उत्तर पत्रिका पे। और उसके बाद जो जिस तरह से चार्ट बनाया गया है उसी तरह से अगर आप बनाएंगे तो अच्छा सा प्रेजेंटेशन भी हो जाएगा और उसके अंदर आपको सहायक क्रिया भी लिखनी है और उसकी मूल क्रिया भी लिखनी है। ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज फिफ्थ क्वेश्चन. निम्नलिखित में से किसी एक क्रिया का प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक क्रियापद लिखिए, सॉरी क्रियारूप लिखिए, क्रियारूप लिखिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे क्रिया देखने को मिल रही है दैट इज फैलना और लिखना। तो सबसे पहले तो इसका प्रथम प्रेरणार्थक रूप लिखना है और उसके बाद द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखना है। जो भी यहाँ पे आपको क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं ग्रामर के सेक्शन में, इसी में से क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, यानी कि इसी प्रकार में से आ सकते हैं। Obviously as it is questions नहीं आने वाला, इस प्रकार में से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो इसके लिए ये प्रकार जो भी लेसन के नीचे रहेगा या आपको ऑब्वियसली डाइजेस्ट के अंदर बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे, तो वो एग्जाम्पल्स आप अच्छी तरह से करके जाना चाहिए, जैसे कि आपको अगर वो क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं। आफ्टर दैट नेक्स्ट है आपको मुहावरे देखने को मिल रहे हैं। अगेन ये मुहावरे आपके टेक्स्ट बुक के नीचे जो एक्सरसाइज है उसमें भी आपको देखने को मिलेगी। टेक्स्ट बुक के अंदर जो लेसन्स में आपको बॉक्सेस मिलते हैं वहाँ पे, उसमें भी आपको ये मुहावरे देखने को मिलेगी। तो ये जो मुहावरे है, हर एक मुहावरे का जो भी टेक्स्ट बुक में है उस हर एक मुहावरा का आपको अर्थ पता होना चाहिए और उसका एक तो वाक्य आप मन में तैयार करके रख सकते हैं ताकि आप यहाँ पे लिख सकें। जैसे कि फॉर एग्जांपल शेखी बघारना है तो यहाँ पे आपको इसका मीनिंग पता होना चाहिए, तभी आप उसका यूज़ कर सकते हैं अपने सेंटेंस में। अगेन आपको यहाँ पे सेंटेंस लिखना भी कंपलसरी है और इसका अर्थ लिखना भी कंपलसरी है।
या तो आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं और या तो दूसरा क्वेश्चन है दैट इज़ कि अधोरेखांकित वाक्यांश के लिए कोष्टक में दिए मुहावरों में से उचित मुहावरा का चयन करके वाक्य फिर से लिखिए। तो या तो आप सिक्स क्वेश्चन का फ़र्स्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं या सेकंड। I think कि सेकंड थोड़ा सा इजी रहेगा अगर आपको इस मुहावरे का अर्थ पता हो और इन इन दोनों मुहावरे का अर्थ पता हो तो आप क्या कर सकते हैं, इसके अकॉर्डिंगली जो भी इन दोनों में से मुहावरा है उसको लिखकर फिर से आपको सेंटेंस को लिखना है। ये मत भूलिएगा कि आपको फिर से सेंटेंस को लिखना है, सिर्फ आंसर नहीं लिखना, पूरा सेंटेंस आपको फिर से लिखना है और जो भी मुहावरा आपने इन दोनों में से यहाँ पे आंसर में लिखा होगा उसके अंडर आपको अंडरलाइन भी करना है। ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज़ क्वेश्चन सेवन. निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक वाक्य के प्रयुक्त कारक चिन्ह पहचान कर उसका भेद लिखिए। तो यहाँ पे आपको एक तो पहली चीज़ है कि एक ही वाक्य जो आपको आता होगा वही आपको चूज़ करना है और उसके बाद उसी वाक्यों में से आपको, उसी वाक्य में से आपको प्रयुक्त कारक चिन्ह को पहचानना है और बाद में उसका भेद भी लिखना है। तो इसके लिए पहले आप ये निश्चित कीजिए कि आपको प्रयुक्त कारक किसमें से पहचानने को ईजी हो जाएगा और उसका भेद पता है, उसी वाक्य को आप इसमें आप अटेम्प्ट करने वाले हो। आफ्टर दैट नेक्स्ट इज़ निम्नलिखित वाक्य में यथास्थान उचित विराम चिन्हों का प्रयोग करके वाक्य फिर से लिखिए। तो यहाँ पे आपको एक वाक्य दिया गया है, इसमें जो विराम चिन्हों का यूज़ किया गया है वो थोड़े से गलत है। तो आपको क्या करना है, जो उसमें से सही विराम चिन्ह है उन्हें सही जगह पे रखना है और बाद में जो एक्चुअल वाक्य तैयार होगा, जो कि उचित वाक्य तैयार होगा, वो आपको आपके आंसर शीट में लिखना है। ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज़ निम्नलिखित वाक्यों में से किन्हीं दो वाक्यों का कोष्टक में दी गई सूचनाओं के अनुसार का, काल परिवर्तन कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको तीन वाक्य दिए गए हैं, इसमें से कौन से भी दो वाक्यों का आप काल परिवर्तन कर सकते हैं, कौन से काल में उनको परिवर्तित करना है ये आपको ऑलरेडी इस ब्रैकेट में दिया गया है, तो उसके अनु-, अनुसार उन्हें आपको कन्वर्ट करना है उनके उनके काल में या टेंस में। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, निम्नलिखित वाक्य का रचना के आधार पर भेद पहचान, पहचान कर लिखिए। तो यहाँ पे आप एक तो सबसे पहले वाक्य देखिए, उसके रचना के आधार पर जो भी भेद होगा यानी कि जो भी उसका टाइप होगा वो आपको लिखना है एक गुण के लिए। थोड़ा सा सेंटेंस बड़ा है तो इसमें मे भी आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो सबसे पहले तो वाक्य पूरी अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, तब आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाएगा। तो उसके आधार पर आपको उसका भेद पहचान कर लिखना है, रचना का, रचना का भेद लिखना है। आफ्टर दैट नेक्स्ट इज की निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक वाक्य का अर्थ के आधार पर दी गई सूचना अनुसार सूचना अनुसार परिवर्तन कीजिए। सबसे पहले आपको एक सेंटेंस दिया गया है, दोनों में से कौन से भी एक ही सेंटेंस का आपको आंसर लिखना है। या तो आप फर्स्ट सेंटेंस को आज्ञाधारक में परिवर्तित कर सकते हैं या तो आप सेकंड सेंटेंस को प्रश्नार्थक में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जो आपको ईजी लगे उसके अनुसार आप अटेम्प्ट कर सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट है दैट इज़ टेंथ क्वेश्चन निम्नलिखित वाक्यों में किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके फिर से लिखिए। अगेन यहाँ पे आपको तीन वाक्य देखने को मिल रहे हैं। इसमें से जो आपको गलत लग रहा है उसमें, उस वाक्य में उसको आपको सही करना है और उसके बाद उस स्टेटमेंट को या सेंटेंस को फिर से लिखना है। यहाँ के फॉर यहाँ फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं छोटी वगैरह जो लिखा है या ससुराल लिखा है, वो थोड़ा सा रॉन्ग मेथड से लिखा है, यानी कि उनमें जो जैसे कि उकार, काना, मात्रा, वेलांटी, ये सब उल्टे सुलटे दिए गए हैं तो उसे आपको अच्छी तरह से लिखना है जो कि सही हो। और उसके बाद सिर्फ आपको आंसर लिखना है, जो गलत सेंटेंस है उसे नहीं लिखना है, जो सही आप लिखोगे मतलब जो सही आपको आता है वही आप सिर्फ उसमें लिखने वाले हो। After that next that is last विभाग, जिसमें हम देख रहे हैं कि रचना विभाग है, जिसे हम उपयोजित लेखन भी कहते हैं, जो कि 26 अंकों का है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे पत्र लेखन मिल रहा है देखने को, जो कि फाइव Marks का है। अगेन आपको यहाँ पे एक तो पत्र लेखन करना है फॉर्मल या तो इनफॉर्मल, तो जो आपको आता होगा जिसके आपने प्रैक्टिस की है उसके ही अकॉर्डिंग आपको उसी पत्र को लिखना है। अगेन यहाँ पे आपको जहाँ पे नेसेसरी हो या जहाँ पे आवश्यक हो वहाँ पे आप परिच्छेद में लिखना अपेक्षित है, ऐसी आपको यहाँ पे सूचना भी ऑलरेडी दी है। तो जहाँ पे भी आपको लगे कि परिच्छेद होना चाहिए, पैराग्राफ होना चाहिए, वहाँ पे आपको परिच्छेद में लिखना है। Okay, after that next is कि यहाँ पे आपको एक गद्यांश दिया है और उसके अकॉर्डिंग आपको चार प्रश्न तैयार करने हैं कि जिनके उत्तर इसी गद्यांश में हो और एक एक वाक्य में हो। तो आपको यूजुअली क्वेश्चन पेपर में प्रश्न पूछे जाते हैं, बट यहाँ पे आपको प्रश्न खुद को पूछने हैं। ओके, सो खुद ब खुद आपको प्रश्न तैयार करने हैं और उन्हें यहाँ पे लिखना है। अगेन वो जो चार प्रश्न होंगे उनके आंसर्स एक ही सेंटेंस में आने वाले हो, ऐसे नहीं कि आपको बहुत बड़े बड़े आंसर वाले प्रश्न तैयार करने हैं, ऐसा नहीं करना है। जिसके आंसर्स एक एक सेंटेंस में हो ऐसे ही प्रश्न आपको तैयार करने हैं। अगेन यहाँ पे आप बहुत सारे प्रश्न तैयार कर सकते हैं, चार ही प्रश्न आपको तैयार करने हैं और उसके अकॉर्डिंग ऐसे प्रश्न तैयार करने हैं कि जिनके आंसर्स इस गद्यांश में हो। ओके, सो आपको एक क्वेश्चन तैयार करने के लिए एक मार्क, इस तरह से फोर Marks मिलेंगे अगर आपने सही तरीके से क्वेश्चन तैयार किया तो। इसमें आउट ऑफ Marks मिल जाते हैं क्योंकि क्वेश्चंस बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप अच्छी तरह से क्वेश्चंस बनाना जानते हैं तो आपको यहाँ पे चार Marks आराम से मिल जाते हैं। अगेन आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, कौन सा भी आप पैसेज ले सकते हैं, आपके टेक्स्ट बुक में से ही ले सकते हैं और उस पैसेज के ऊपर जितना हो सके उतना आप क्वेश्चन बनाने की कोशिश कर सकते हैं, तो उसका यूज़ आपको इस क्वेश्चन के लिए भी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपको वृत्तांत यानी कि न्यूज़ यहाँ पे लिखना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं विवेकानंद विद्यालय सोलापुर में संपन्न बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का रोचक वृत्तांत आपको यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे वृत्तांत में आपको स्थल कौन सा था, ऑब्वियसली या ठिकानी सोला ऑब्वियसली यहाँ पे आपको सोलापुर दिया दिया जा चुका है। तो आप सोलापुर में से अगर आपको कुछ स्थान का नाम पता हो तो आप उसको लिख सकते हैं, नहीं पता तो आप कुछ रैंडमली तैयार करके भी लिख सकते हो अगर आपको लिखना हो तो। नेक्स्ट काल लिखना है, यानी कि एक घटना किस दिन घटी है या ये किस दिन यह अभियान शुरू हुआ था, कब कैसे था, वो आपको लिखना है। ये फाइव Marks के लिए है, कितना लिखना है, सिक्सटी टू एटी वर्ड्स आपको लिखना है, यानी कि आपका जो आंसर शीट का वन पेज रहेगा उसे तो आप पूरा कर सकते हैं, थ्री फोर्थ तक पूरा उसको लिखना है।
या तो आप वृत्तांत लिख सकते हैं और या तो आप कहानी लिख सकते हैं। अगर आप कहानी लिखने लिखने वाले हो गए तो आपको शीर्षक देना है और सीख भी लिखनी है। ये दो चीज़ें चीज़ें अगर आपने नहीं लिखी तो आपके Marks वहाँ पे कट सकते हैं। तो आपको शीर्षक तो देना ही है, उसके साथ साथ आपने जो भी कहानी लिखी होगी उसके बाद उसमें से क्या सीख मिलती है ये भी आपको लिखना है। ये भी फाइव Marks के लिए ही है। इसमें ऑलरेडी आपको जो मुद्दे हैं वो दिए गए हैं। इसे मुद्दों का मुद्दों का यूज़ करके आपको जो आपकी स्टोरी है वो बनानी है। अगर आप इस मुद्दों में से किसी एक दो को छोड़ देते हैं और स्टोरी बनाते तो ऐसा नहीं चलेगा। ये मुद्दे दिए ही इसलिए है कि ताकि आप इसके अकॉर्डिंग ही अपनी स्टोरी बनाओ। तो ये आपको इसका क्रम भी नहीं बदलना है, आ, मतलब जनरली मत बदलिएगा इसका क्रम, जैसे भी क्रम हो उसी अकॉर्डिंगली आपको आपकी स्टोरी तैयार करनी है। उसके बाद नेक्स्ट है आपको यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट तैयार करनी है। स्कूल बस के लिए ड्राइवर चाहिए, ऐसी हेडलाइन है एडवर्टाइजमेंट की। और इसके अकॉर्डिंगली आप आप यहाँ पे उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सॉरी उनका एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या हो सकता है, आ, कितने ईयर्स का उनका एक्सपीरियंस होना चाहिए, तजुर्बा कितना होना चाहिए। उसके बाद व्यावसायिक अर्हता क्या हो सकती है, वेतन आप कितना दे सकते हैं उन्हें, या आ, आ, आप कितना एक्सपेक्ट करते हैं, ये सब कुछ आपको उस विज्ञापन में लिखना है, एडवर्टाइजमेंट में लिखना है। उसके बाद संपर्क कहाँ पे करना है, अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो उन्हें संपर्क कहाँ पे करना है, तो इसके लिए आप नीचे ये जो पत्ता दिया गया है यहाँ पे उसी को लिखना है आपको, और उसके बाद जो मोबाइल नंबर है उसको भी आपको लिखना है। अगेन इसमें आप हो सके अगर आपको आपके पास समय है तो आप इसमें थोड़ा सा ड्राइंग भी निकाल सकते हैं, जैसे कि बस है तो आप छोटी सी बस निकाल सकते हैं। अगेन वो सब कुछ आपको पेन से ही करना है, पेंसिल से कुछ नहीं करना, और आपको कलरफुल पेन्स का भी इस्तेमाल नहीं करना। आप जो पेन से स्टार्टिंग से लिख रहे हो उसी पेन को आपको लास्ट तक यूज़ करना है। मे बी वो ब्लू हो सकता है या वो ब्लैक हो सकता है, पर आपको बीच बीच में पेन्स को चेंज नहीं करना है। एक ही पेन को आपको लास्ट तक यूज़ करना है, एक ही कलर के पेन को। आफ्टर दैट नेक्स्ट है दैट इज़ निबंध लेखनम। आप इस आपको ये जो तीन विषय दिए गए हैं जो कि वैचारिक विषय है, इसमें से किसी भी एक विषय पर निबंध लिखना है जो कि सात गुणों के लिए है। इसका वेटेज बहुत ही ज़्यादा है, तो आपको एक फुल पेज और पीछे का हाफ या फुल पेज आपको इतना निबंध तो लिखना होगा, क्योंकि इसका वेटेज सेवन Marks के लिए है। तो आमतौर पर हम एक फुल पेज और नेक्स्ट जो है उसको हाफ या फुल पेज तक लिखते हैं। तो इसमें तीन विषय है, मेरा भारत देश, पर्यावरण संतुलन, पुस्तक की आत्मकथा। इसमें सब कौन सा भी चूज़ कर सकते हैं। पुस्तक की आत्मकथा जो है यह आत्मकथन पर निबंध है, तो आपको यह एज्यूम करना होगा कि आप पुस्तक हैं और आप आ, क्या सोचते हैं अपने बारे में, पुस्तक के बारे में, वो आपको लिखना है। अगेन जब आप पुस्तक की आत्मकथा लिख रहे हैं तब आपको यह एज्यूम करना है कि आप पुस्तक है, तो यहाँ पे किस कभी भी आप पुस्तक वगैरह ऐसा उल्लेख नहीं करेंगे। आपको आ, मैं, मेरे लिए ऐसा ही आपको उल्लेख करना है जब भी आप लिखने वाले हो पुस्तक की आत्मकथा। अगर आप पर्यावरण संतुलन पर लिखेंगे तो आपको पर्यावरण संतुलन किस तरह से बना के रखना चाहिए, या इसके एडवांटेजेस का क्या है डिसएडवांटेजेस क्या है, ये सब आपको मेंशन करना होगा। अगेन ये सब जो यहाँ पे आप विषय देख रहे हैं, तीनों विषय ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है। इसके आजू बाजू के यानी कि इससे मेल खाते हुए भी विषय आपको पूछे जा सकते हैं आपके एग्ज़ाम में, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है तो मैंने जस्ट बोलने का प्रयास किया है। होप सो कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगेन आपका पेपर इजी ही आ सकता है क्योंकि जैसे कि हम लोगों ने देखा मराठी का पेपर हो या इंग्लिश का पेपर हो, दोनों भी पेपर बहुत इजी आए थे, तो ये भी पेपर आपका इजी ही आ सकता है। तो टेंशन मत लीजिएगा, जो भी आपका सिलेबस बचा है और जो जो भी आपका रिवीजन बाकी है वो पहले कीजिएगा और उसके बाद आप एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगेन एक्स्ट्रा के लिए आपको बस एक डाइजेस्ट या टारगेट जो भी आपके पास हो, रेफरेंस बुक, उसे आप रेफ़र कीजिएगा और उसके बाद आपके टेक्स्ट बुक को आपको रेफ़र करना है। बाकी अलग अभी दो तीन दिन के लिए आप कुछ मत रेफ़र कीजिएगा, ये दोनों बस है, इनफ है। So thank you so much for watching this video. Best of luck for exams and see you in the next video. Bye bye.